महाराष्ट्र सरकार में मंत्री रह चुके Kripashankar Singh पर BJP ने Jaunpur Lok Sabha सीट से दांव लगाया है। जीवन तो ज्यादातर मुंबई में बीता है, लेकिन Jaunpur के ही रहने वाले हैं। कृपा जी, ये बताइए कि पार्टी के फैसले को कैसे देख रहे हैं? पहले
पार्टी का फैसला ही फैसला होता है। और आपने एक शब्द कहा दांव लगाया, दांव नहीं लगाया है, मुझे उम्मीदवारी दी है।
जी जी।
और भारतीय जनता पार्टी में मैं बहुत कुछ जो सीखा हूँ, भारतीय जनता कोई दांव पे नहीं लगाती है, सीधा मतलब वो अपने कार्यकर्ताओं को कब कहाँ सम्मान देना देती है। मैं भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन होकर लगभग चार साल के आसपास हो गए और पार्टी ने जो जवाबदारियाँ दी वो जवाबदारी मैं करता रहा।
जी जी बिल्कुल।
और भारतीय जनता पार्टी को लगा कि मेरे जहाँ मेरा जन्म हुआ, जहाँ मैं पढ़ा, जहाँ मैं बढ़ा, वहाँ मुझे मतलब सेवा करने का मौका दिया। इसलिए पार्टी के शीर्ष नेतृत्व, खास करके हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आदरणीय हमारे जगत प्रसाद नड्डा जी जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, आदरणीय राजनाथ सिंह जी जो हमारे रक्षा मंत्री हैं, आदरणीय गृह मंत्री जिनको राजनीति के चाणक्य कहा जाता और हैं, ऐसे हमारे आदरणीय अमित शाह जी और हमारे महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस जी, जिनके मार्गदर्शन में महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी का काम करता रहा। और सभी लोगों को मैं मतलब बहुत सारे लोग हैं जिनसे हमको प्रेरणा मिली, वो सभी हमारे लिए प्रेरणा स्रोत हैं।
जी।
और पार्टी ने जो जवाबदारी दी है, क्योंकि मैंने जब पार्टी ज्वाइन किया था तो मुझसे कहा गया आपकी अपेक्षा क्या है, हम कहा एक ही मेरी अपेक्षा है कि एक विश्वास आप मेरे ऊपर करिए, अगला विश्वास मैं आपका जीत करके रहूँगा। और विश्वास जीता तो, तो मुझे यहाँ बनाया। तो मुझे लगता है कि एक परीक्षा मैंने पास कर ली है।
तो एक परीक्षा आपने पास कर लिया, आपने कांग्रेस में भी वक्त दिया है, भारतीय जनता पार्टी में आपको चार साल हो गए और पार्टी ने आप पे विश्वास जताया है, उम्मीदवारी दी है Jaunpur में। वहां समाजवादी पार्टी और कांग्रेस का अलायंस है और आप कांग्रेस में रह चुके, कांग्रेस को बेहतर तरीके से जानते हैं। दोनों में फर्क क्या है कांग्रेस और BJP में, और कितनी बड़ी टक्कर आपको Jaunpur में मिलेगी Indie Alliance से?
मुझे लगता है कि आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो विकास हुआ है, जो मतलब देश में फैसले हुए हैं, सबसे बड़ा फैसला जिसकी वजह से मैं कांग्रेस पार्टी की चालीस साल की राजनीति को मुझे छोड़ना पड़ा, उसी पार्टी से मेरा आइडेंटिफिकेशन हुआ था, राजनीतिक पहचान मेरी उसी कांग्रेस पार्टी से हुई थी। लेकिन सबसे बड़ा काम जो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने किया, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो फैसला लिया गया, वो था आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटाना।
जी।
और वो मेरे मन को इतना झकझोरा कि राष्ट्र पहले पार्टी बाद में। मैंने लगातार बीस महीने पत्र लिखा सोनिया गांधी जी को, बीस महीने उन्होंने पार्टी ज्वाइन नहीं किया।
जी।
कल के लोग कहते हैं मैं अवसरवादी हूँ, कांग्रेस कमज़ोर हो गई BJP में जा रहे हैं।
मैं कांग्रेस छोड़ चुका हूँ उसके बारे में तो नहीं कहूँगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा, एक समय था मैं देखता हूँ, एक समय था कांग्रेस लीड करती तो लीडर के होते थे, लीडरशिप होती थी।
जी।
आज कांग्रेस डील कर रही तो डीलरशिप हो गई। यही होता है ना। कांग्रेस वाले लोग आते थे कहते हमको चार सीट दे दो, मैं आपके साथ रहूँ, मुझे दो सीट दे दो।
जी।
आज वो जाके बोलते हम केजरीवाल से रोज तुम्हारी गाली गलौज हो रहे हैं, किन भाषाओं में हो रहे हैं। तो पंजाब में क्या हो रहा है, उनके साथ समझौता, हमको इतना दे दो। फिर इसके बाद चले जाएंगे कहाँ, तेजस्वी यादव के पास। जिस तेजस्वी यादव के पिताजी लालू जी के लिए उन्होंने prime minister doctor Manmohan Singh के नेतृत्व में लिया गया फैसले को एक पत्रकार सम्मेलन फाड़ के फेंक दिया,
जी।
वहाँ जा रहे हो। इसलिए मुझे पार्टी वाले बोलना नहीं है, इतना है कि
लेकिन ये तो बोलेंगे ना कि इंडी अलायंस से कितनी बड़ी टक्कर मिलेगी, दोनों जुड़ गए हैं।
ऐसा है, मैं किसी को अन्य रूप से नहीं कहूँ। विचार कहाँ है, क्या करेंगे दोनों मिलके, चार जुड़ जाएं क्या करें, विचार इकट्ठा है। आज नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में और योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में जो काम हुआ है, एक समय था बिजली चमकती थी, आज बिजली दिन रात प्रकाश दे रही है। एक समय था कि शाम को अंधेरे में लोग जाएं तो लुटेरे लूट लेते थे, आज मतलब रात को बारह एक बजे घूमो तो कुछ नहीं होगा।
जी।
अपराध मुक्त भारत मतलब उत्तर प्रदेश होगा, कोई सोचा नहीं था। तो ये जो लोगों के किए गए फैसले हैं, ये फैसले भी जनता मतदान करती है। आप गरीब कल्याण योजना देख लीजिए, आप रसोई गैस देख लीजिए, आप लोगों का घर देख लीजिए। लोग मैं खुश होकर कहते हैं कि हमारा गांव में घर नहीं था, घास फूस का मढ़ा बना के रख देते थे, मड़ई डाल के रख देते थे। आज सबके अपने मकान हैं। लोग नारा लगाते हैं कि सच हुआ सपना, घर हुआ अपना। तो ये जो कमिटमेंट टू पीपल, जो मतलब लोग चुनाव में जाते हैं, लोकतंत्र तीन भागों में बटा हुआ है। एक है आश्वासन, दूसरी है मतलब योजना, तीसरी है वचन पूर्ति। आश्वासन दिया कि अगर मैं आऊँगा, 2014 में प्रधानमंत्री जी आए तो उन्होंने मतलब योजना बनाई और वचन पूर्ति किया। आज इस देश में हम सनातन धर्म की बात करें, आज देश में प्रभु रामचंद्र के जन्मभूमि को प्राण प्रतिष्ठा देने के रूप में वहाँ जन्मभूमि में उनको भगवान राम की ये करने के लिए लोगों ने विरोध किया। देखिए, Ravana जो था उसको ज्ञान का अहंकार था, भगवान राम को अहंकार का ज्ञान था। Ravana बहुत बड़ा विद्वान था, ये बड़ी बात नहीं है। एक विद्वान Ravana कैसे हो सकता है? ये जो Ravana की प्रवृत्ति है, Ravana व्यक्ति नहीं है। प्रभु रामचंद्र की प्राण प्रतिष्ठा का आपको न्योता मिलता, आप न्योता ठुकरा रहे हो।
तो ये प्रवृत्ति किसमें है आज की तारीख?
यही जो I N D क्या आई है, कितना बचा है कितना रहेगा, चुनाव तक मुझे उसमें जाना नहीं है। तो तुम प्राण प्रतिष्ठा भगवान राम की उसको ठुकरा रहे हो।
तो अगर जाकी रही भावना जैसी प्रभु ने देखी तीन तैसी, आज जिन परिस्थितियों में I N D I A वो बन के अपना ये सब कर रहा है, करें।
अंतिम सवाल करूंगा कि अब आप Jaunpur के लिए आपकी उम्मीदवारी की घोषणा हो चुकी है और पहली लिस्ट में ही हुई है, और जिन्हें भी ये सीट मिला है वो यही कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री का आशीर्वाद होना और केंद्रीय नेतृत्व का विश्वास होना ये बड़ी बात है। तो Jaunpur में 400 पार का आंकड़ा दिया है, 370 का आंकड़ा दिया, आप भी कह रहे हैं कि धारा 370 हटने से आप प्रभावित होकर भारतीय जनता पार्टी में आए, तो क्या 370 में Jaunpur की सीट होगी BJP के लिए?
पक्का होगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। 400 के पार नहीं, 400 के हैं अंदर Jaunpur होगा।
ओके, तो 400 के पार और 370 में भी Jaunpur Lok Sabha की सीट होगी। Kripashankar Singh jaunpur से चुनाव मैदान में उतरे, महाराष्ट्र की सियासत को बहुत करीब से देखा है, CONGRESS पे हमला कर रहे हैं कि वहां लीडरशिप नहीं बचा है, डीलरशिप बच गया है, और जो केंद्र सरकार के काम है, राज्य सरकार के काम है, अपराध मुक्त उत्तर प्रदेश है, उस मसले पर चुनाव मैदान में उतरेंगे और Jaunpur में कमल का झंडा लहराएंगे।